फिजिकल क्लास तो फिजिकल क्लास होती है, उसकी रिप्लेसमेंट ऑनलाइन क्लास से नहीं हो सकती। आप आमने सामने बैठ करके जो क्वेश्चन पूछते हो, जो डाउट आते हैं, वो एक साथ पूछ सकते हो, यहाँ नहीं पूछ सकते हो तो आपको बहुत सारी परेशानियाँ आ सकती हैं। जो भी आपको परेशानी आ रही है वो मुझे सेंड करते रहो, मैं उसके ऊपर वीडियो बना करके या उसको किसी भी तरीके से सोल्व करने की कोशिश करता रहूँगा। तो ये तो लॉकडाउन चला है, इसमें थोड़ी मजबूरी है तो काम करना पड़ेगा। देखो, और एक और इंपॉर्टेंट बात, लॉकडाउन से हमारी सिर्फ बाहर की दुनिया थमी है, ज़िंदगी नहीं थमी। हमारी सांसों की घड़ी, हमारी ज़िंदगी की घड़ी अभी भी चल रही है, तो इसलिए हम रुक नहीं सकते, हमको आगे बढ़ना ही पड़ेगा। तो आज का टॉपिक मैं जो ले रहा हूँ वो टॉपिक, आप इसलिए आपको लग सकता है कि शायद कुछ न्यूमेरिकल रह गए हों, कुछ टॉपिक आपके नहीं हो पा रहे हैं, कुछ क्वेश्चनों में दिक्कत आ रही होगी, कोई बात नहीं, आप सेंड करते रहो। मैं एक वीडियो या दो वीडियो स्पेशल उन डाउट्स की ही बना दूंगा जो आपको डाउट्स आ रहे होंगे, वो मुझे भेजते रहो। क्लियर? तो अभी आगे बढ़ते हैं। आज का हमारा जो टॉपिक हमने लिया है वो है dielectric inside a capacitor, यानी किसी कैपेसिटर के अंदर जो हम डाइलेक्ट्रिक डाल देते हैं। तो पहली बात तो है कि डाइलेक्ट्रिक हम किसी कैपेसिटर के अंदर डालते क्यों हैं? किसी कैपेसिटर के अंदर, किसी भी कैपेसिटर के अंदर डाइलेक्ट्रिक होता है, बगैर डाइलेक्ट्रिक के कभी हम कैपेसिटर नहीं बनाते। उसकी एक वजह हो, जैसे आपको पहले कहा था कि कैपेसिटर बनाया किस लिए गया है, उसकी कैपेसिटेंस बढ़ सके। वैसा करने के लिए हम एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन बढ़ाते हैं, लेकिन हम चाहते ये हैं कि किसी और तरीके से वो ज़्यादा बढ़ जाए, एरिया हमको ज़्यादा ना इंक्रीज़ करना पड़े। क्यों? अगर ऐसा हम करेंगे तो उससे क्या होगा, उसका साइज़ बढ़ता चला जाएगा। इसलिए उसमें एक मीडियम डाला जाता है। तो जब भी कोई मीडियम आप डालोगे, डाइलेक्ट्रिक मीडियम जब भी डालोगे, वो इलेक्ट्रिक फील्ड के इन्फ्लुएंस को थोड़ा रोक देता है, उसे एक हिंड्रेंस ऑफर करता है, उसको फैलने नहीं देता है। या यूँ कह लो कि जिस जगह पे एक इलेक्ट्रिक फील्ड डायरेक्टली रखा होगा वहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड थोड़ी सी कम हो जाती है, डिक्रीज कर जाती है, या पोटेंशियल थोड़ा सा डिक्रीज कर जाता है जहाँ पर हम इलेक्ट्रिक डायलेक्ट्रिक डालते हैं। ऐसा करने से थोड़ी सी कैपेसिटेंस बढ़ जाती है। क्लियर? तो अभी डालते हैं डायलेक्ट्रिक, देखो डायलेक्ट्रिक डाला गया तो देखें क्या हो रहा है। मतलब ये प्रैक्टिकल केस है, असल में ऐसे होता है, डायलेक्ट्रिक जब भी डाला जाएगा तो पूरे डाला जाता है। तो ये पहला केस है, देखो देख, बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है। डायलेक्ट्रिक को आपने इसके अंदर इंसर्ट कर दिया, फुली इंसर्ट किया डायलेक्ट्रिक को, पहला केस में लिया, जब पूरा भर दें उसको डायलेक्ट्रिक को पूरे मीडियम में तो क्या होता है, अगर आपने पूरा भरा उसको मीडियम में तो क्या हो जाएगा, सिंपल एप्सिलॉन के से मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये पैरेलल प्लेट कैपेसिटर हम ले रहे हैं, इसमें डायलेक्ट्रिक भरा गया है तो क्या बने, K times epsilon A by D बन जाता है। सिंपल हमारा कैपेसिटर डायलेक्ट्रिक, वही आपने जो पहले आपको बताया था, वो जो ऑयल सा जो लिक्विड होता है उसी को बोलते हैं हम डायलेक्ट्रिक। तो कितना बन गया, K times epsilon A by D. यानी अगर ध्यान से देखा जाए तो हमारी कैपेसिटेंस जो है सी डैश जो है वो के टाइम्स सी नोट हो गई है, यानी हमारी कैपेसिटर थोड़ी सी बढ़ जाती है। तो कुछ भी, कुछ भी कर लो, डायलेक्ट्रिक से डालने से कैपेसिटर कैपेसिटेंस इंक्रीज ही करती है हमेशा। क्लियर पॉइंट? तो ये कॉन्सेप्ट तो बड़ा सिंपल सा लग रहा है कि अगर उसमें फुली डायलेक्ट्रिक डाला जाए तो बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट लगता है, लेकिन इसका जो क्वेश्चन आता है वो बड़े ज़बरदस्त आते हैं। देखना क्या है, ये कंपटीशन में भी आ चुके क्वेश्चन और बोर्ड में बहुत बार पूछे जा चुके क्वेश्चन, ध्यान से देखना। ये डायलेक्ट्रिक आप जो इंसर्ट कर रहे हो, देखो एक तो प्रैक्टिकल केस तो ये है कि भाई जब भी डायलेक्ट्रिक डाला जाएगा, अभी कौन लाइफ का रिस्क उठाएगा कि चार्ज करने के बाद कैपेसिटर को डायलेक्ट्रिक में डालता कौन है।
समझे? एक बार कैपेसिटर को आपने फुली चार्ज कर दिया, उसके बाद तो उससे कोई पंगे लेता ही नहीं, उसे कोई टच नहीं करता है, वो बहुत रिस्की है। लेकिन पूछना तो कुछ भी पूछ सकता है ना, मर्जी है उसकी, उसने पूछ लिया हमसे। वो क्या कह रहा है, दो तरह के क्वेश्चन पूछ लेता है कि भाई एक तो आपने जब डायलेक्ट्रिक को डाला था उस टाइम पे क्या हुआ था, बैटरी कनेक्टेड थी, यानी बैटरी को कनेक्ट करके रखें और फिर डायलेक्ट्रिक को डालें, बड़ा टेढ़ा काम है, ऐसा कभी भी नहीं किया जाता है। तो दूसरा केस है वो ये होता है कि भाई बैटरी को हटा दिया, कैपेसिटर को पूरा चार्ज करके डायलेक्ट्रिक को हटा दिया, फिर उसमें कैपेसिटर, उसमें हमने डायलेक्ट्रिक डाला। दोनों ही केस इम्प्रैक्टिकल है। असल में इसको जब ये अनचार्ज होता है तब कंस्ट्रक्शन जब इसकी होती है वो तभी डाला जाता है, लेकिन पूछने वाला तो कुछ ही पूछ सकता है ना, तो उसने पूछ लिया हमसे, पूछो कोई बात नहीं, ठीक। एक छोटी क्लास में एक पोएम पढ़ी थी, मत कहो आकाश में कोहरा घना है, यह किसी की व्यक्तिगत आलोचना है। मतलब इसका मतलब ये है कि आप कभी भी दूसरे को ब्लेम नहीं कर सकते हो, आपको जो करना है आप वो करो, उसकी जो इच्छा है वो पूछेगा, आप उसे ब्लेम नहीं कर सकते कि उसने ऐसा सवाल पूछा क्यों, उसकी मर्जी, जवाब देंगे हम, देखना आप बस कॉन्सेप्ट एक बार पकड़ लो, वो जो भी पूछे हम जवाब देंगे, क्लियर। तो देखो बैटरी अगर कनेक्टेड रहे, पहला केस मैंने उठाया, फिर हम डायलेक्ट्रिक डालेंगे तो क्या होगा। अच्छा देखो बैटरी करती क्या है, बैटरी सिंपल केस, कुछ डाउट मेरे पास आ रहे थे तो वो डाउट के लिए मैंने इसको लिया है, वो देखना क्या है। मान लो एक कैपेसिटर है, ये यहाँ पे कर रहा हूँ मैं उसको, ये अलग से मैं बता रहा हूँ कि बैटरी करती क्या है, इस टॉपिक से रिलेटेड नहीं है वैसे है। तो ये हो गया हमारे पास, बैटरी को हमने ऐसे कनेक्ट कर दिया, तो बैटरी काम होता है चार्ज सप्लाई करना। सर्किट में अगर कहीं से चार्ज आ रहा है तो वो बैटरी दे रही है और किसी के पास चार्ज नहीं है जो चार्ज सप्लाई कर सके, बैटरी काम ही वही है चार्ज देना। तो बैटरी ने इसको चार्ज दिया, ठीक, और चार्ज यहाँ से निकला चार्ज, और वो चार्ज आके कहाँ पहुँचता है, इस प्लेट पे पहुँचता है। ऐसा करने से इस प्लेट का एक पोटेंशियल बन जाता है। मान लो बैटरी 40 वोल्ट की, एक और खास बात, तो इस 40 वोल्ट का ये मतलब नहीं होता कि इसका 0 वोल्ट है और इसका 40 वोल्ट है, ठीक। ये पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको शायद टेंथ क्लास में बताया होगा। इस, इस छोटे से कॉन्सेप्ट पर तो क्वेश्चन भी आ चुका है, नीट में जेईई मेंस में क्वेश्चन आ चुका है छोटे से कॉन्सेप्ट के ऊपर बेस्ड, कि अगर ये 40 वोल्ट है तो इस पे इसका ये मतलब नहीं कि जीरो, इसका जीरो इसका 40 वोल्ट है, इसका सिर्फ इतना मतलब है कि बैटरी के जो दो एंड है उनके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस 40 है। वो ये भी हो सकता है कि दोनों प्लेट पे पोटेंशियल रहा हो, यानी कि ये 10 वोल्ट की रही हो और ये 50 वोल्ट की रही हो, डिफरेंस कितना बना 40। ये 5 की रही हो, ये 45 की रही हो, ये माइनस दस की रही हो और ये 30 की रही हो, ये माइनस पचास की रही हो और ये माइनस दस की रही हो, दोनों की नेगेटिव भी हो सकती है पोटेंशियल, दोनों की पॉजिटिव भी हो सकती है पोटेंशियल, एक की नेगेटिव एक की पॉजिटिव भी हो सकती है पोटेंशियल, एक की जीरो एक की पॉजिटिव भी हो सकती है, एक की जीरो एक की नेगेटिव भी हो सकती है, कुछ भी हो सकती है। वह डिफरेंस क्या होगा उसका 40 वोल्ट। मैं कॉन्सेप्ट सिर्फ इतना सा है कि डिफरेंस कितना होगा, 40 वोल्ट होगा। तो और जो इसका पोटेंशियल होगा जहां तक ये वायर जाएगी उस पूरी पे पोटेंशियल क्या रहेगा, सेम। ये कंडक्टिंग वायर है, इस पूरी में पोटेंशियल क्या रहेगा, सेम। और ये कंडक्टिंग वायर में अगर पोटेंशियल डिफरेंस आ गया तो करंट चल जाएगा, और इसमें करंट नहीं चलता। स्टेडी स्टेट में क्या होता है, एक होती है जैसे स्टेडी स्टेट में क्या होता है कि बैटरी ने जितना चार्ज देना था दे दिया, कैपेसिटर जितना लेना था ले लिया।
अब कैपेसिटर को और चार्ज चाहिए नहीं तो बैटरी देगी किसको? इससे थोड़ी देर के बाद क्या होता है, इसमें करंट रुक जाता है, मतलब इस केस में करंट क्या आता है, जीरो। क्लियर? तो इसमें करंट जीरो हो जाता है। इस वजह से भी हम कह सकते हैं कि पूरी तार का जो पोटेंशियल है वो क्या रहेगा, सेम। किसी भी कनेक्टिंग वायर का पोटेंशियल सेम रहता है, तो जो कुछ उससे कनेक्टिंग जुड़ा हुआ है उस पूरी का पोटेंशियल क्या रहेगा, सेम। अगर ऐसा नहीं हुआ तो उसमें करंट चल जाता है, उसमें खुद ब खुद एक करंट चल जाएगा, या उस कंडक्टिंग वायर ने कुछ एनर्जी खा ली। ये थर्ड चैप्टर में फिर से पढ़ेंगे हम कि उस कंडक्टिंग वायर ने कुछ एनर्जी यूज़ कर ली और वो कर नहीं सकती, अगर वो यूज़ कर रही है तो फिर कनेक्टिंग नहीं है। मतलब ऐसा आइडियली मानते हैं, प्रैक्टिकल तो किसी का भी नहीं होता, प्रैक्टिकल तो हीट प्रोड्यूस होती है उसमें, लेकिन आइडियली हम ये मानते हैं कि उसमें कोई एनर्जी लॉस नहीं हो रही है, तो उसका पोटेंशियल पूरी का क्या होता है, सेम। यानी अगर इसका इधर वाला एंड, मैं अभी एग्जांपल ले रहा हूँ और मैं इसको थोड़ा अजीब से ले रहा हूँ ताकि आपको सबको अच्छा लगे। इसको मैंने माना माइनस पचास वोल्ट और समझ में आए, इसको मैंने माना माइनस टेन वोल्ट, तो ऐसे मैंने मान लिया। तो माइनस टेन वोल्ट पर, यानी एक हाई पोटेंशियल पे, माइनस पचास के मुकाबले माइनस हाई वोल्ट है, उसने चार्ज दिया। वो चार्ज किसने लिया, इस प्लेट ने लिया, और इस प्लेट के ऊपर अब चार्ज आ गया पॉजिटिव, प्लस क्यू चार्ज आ गया, और साथ ही साथ इस प्लेट का पोटेंशियल भी वही हो गया जो बैटरी के इधर वाले टर्मिनल का था, यानी कि बैट कैपेसिटर की इस प्लेट का पोटेंशियल माइनस दस वोल्ट है और कैपेसिटर की इस प्लेट का पोटेंशियल माइनस पचास वोल्ट है। कितना है, माइनस पचास वोल्ट। तो कैपेसिटर की दोनों प्लेट का पोटेंशियल अलग-अलग है। वो इस बात पे डिपेंड करता है कि बैटरी के प्लेट का पोटेंशियल क्या था, वो हम कंट्रोल नहीं करते। तो वो दोनों पॉजिटिव होंगे अगर ये दोनों पॉजिटिव होते तो, वो दोनों नेगेटिव होंगे अगर ये दोनों नेगेटिव होते तो। ये जीरो और ये पॉजिटिव होता तो फिर वही होता जो उसका बनता। लेकिन इन दोनों का पोटेंशियल डिफरेंस जो भी है वो इसका है 40 वोल्ट है। हमको वो पोटेंशियल डिफरेंस से मतलब होता है, इंडिविजुअल के पोटेंशियल से कभी हमको मतलब नहीं होता। तो ये पॉइंट आपको समझ में आया। बैटरी की प्लेट का डिफरेंट पोटेंशियल होता है, वो कुछ भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है, लेकिन काम तो सिर्फ डिफरेंस नहीं करना होता है कि ये प्लेट इस प्लेट से कितने ज़्यादा पोटेंशियल पे है और ये 40 वोल्ट ज़्यादा पोटेंशियल पे है, इसीलिए बस यहाँ से करंट आगे जाएगा, चार्ज को ये स्टोर करके रखती है अपने पास। अब इसने पॉजिटिव ने क्या किया, इसमें चार्ज को इंड्यूस किया है, चार्ज की इंडक्शन होती है, वो चार्ज की इंडक्शन इस तार में से हुई है, इस वायर में से हुई है, तो इसने माइनस खींच लिया, किसमें से खींच लिया, इस पूरी वायर में से खींच लिया। इस वायर में क्या रह गया, पॉजिटिव रह गया। वो पॉजिटिव को इस पॉजिटिव ने रिपेल कर दिया और पॉजिटिव कहाँ पहुंच गया, बैटरी में। तो इंडक्शन चार्जिंग इस वायर में हुई है, कंडक्टिंग वायर में, किसी भी कंडक्टर में, चाहे वो सिंपल तार हो, चाहे वो बिल्कुल हल्का सा पॉइंट हो, छोटी सी बॉल हो, उसमें भी हो सकती है, क्योंकि उस छोटी सी बॉल में भी लाखों इलेक्ट्रॉन होते हैं, चार्ज उसमें भी होता है, इंडक्शन उसमें भी होती है। तो किसी कनेक्टिंग वायर में, किसी स्फीयर में, किसी भी जो भी चीज़ कंडक्टर है, सब में इंडक्शन होती है। तो ये कोई, कोई ऐसी कुछ नहीं कि उसमें वायर में नहीं होती है। क्लियर हो पॉइंट? अच्छा, तो अब ये पॉइंट, ये ऐसा बैटरी करती है तो चार्ज बैटरी सप्लाई करती है, साथ में वो वोल्टेज भी देती है बैटरी, दोनों ही काम है उसके, दूसरी से काम चलता है। तो ये था हमारा पहला पॉइंट जिसके बारे में हमने बात की, मतलब कि इसमें बैटरी करती क्या है। तो अब ये बैटरी कनेक्टेड थी, जब हमने इसको डाला, मतलब पहले हमारे पास एक कैपेसिटर था, उस कैपेसिटर को बैटरी से चार्ज कर रखा था हमने, तो बैटरी पे वोल्ट, उस कैपेसिटर पे वोल्टेज आया हुआ था अभी, उस पर कुछ चार्ज भी आया हुआ था क्यू पहले से ही। फिर डायलेक्ट्रिक डाल रहे हैं उसके अंदर हम, ठीक, किसी तरीके से डाल रहे हैं, ज़िंदगी का रिस्क उठा रहे हैं, लेकिन डाल रहे हैं, डायलेक्ट्रिक डाल रहे हैं उसके अंदर हम। डाला डायलेक्ट्रिक, उसके बाद क्या हुआ, जब डायलेक्ट्रिक डालोगे तो कैपेसिटर तो इंक्रीज, कैपेसिटेंस तो इंक्रीज करनी ही करनी है, उसे कोई रोक नहीं सकता। जब डायलेक्ट्रिक आप उसके अंदर इंसर्ट करोगे तो कैपेसिटेंस तो उसकी इंक्रीज करेगी ही, उसे कोई रोक नहीं सकता। तो एक कौन से इसमें यही को सवाल आते हैं कि क्या फ़र्क पड़ेगा इलेक्ट्रिक फील्ड पे, क्या फ़र्क पड़ेगा पोटेंशियल पे, क्या फ़र्क पड़ेगा चार्ज पे, ये सब टाइप के क्वेश्चन इसमें आते हैं। एनर्जी पे क्या फ़र्क पड़ेगा, वो सारे क्वेश्चन आते हैं। तो पहला मैंने लिया कि अगर बैटरी कनेक्टेड रहे तो उस केस में क्या होता है। तो बैटरी कनेक्टेड अगर रहे तो बैटरी का मेन काम होता है पोटेंशियल देना। पोटेंशियल को देने के लिए वो चार्ज देती है, उसमें पोटेंशियल बिल्ड करने के लिए वो चार्ज सप्लाई करती है। कि काम है पोटेंशियल देना और वैसा करने के लिए वो चार्ज देती है। तो अगर बैटरी कनेक्टेड है तो बैटरी कनेक्टेड है तो बैटरी एक बात बस इंश्योर करेगी कि उस कैपेसिटर की दोनों प्लेट का पोटेंशियल वही रहे जो पहले था, यानी कैपेसिटर का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो वही रहे जो पहले था। इसलिए जब तक बैटरी जुड़ी हुई रहेगी तो पोटेंशियल कांस्टेंट रहेगा। ये कॉन्सेप्ट है, इसको दिमाग में बैठा लो, ये यूज़ करना पड़ेगा बहुत सारी जगहों पर। ठीक, क्वेश्चन वैसे अब ये भी आए क्वेश्चन बच्चों के डाउट आ रहे हैं कि थोड़े मुश्किल क्वेश्चन को देखने को मिल रहे हैं। भाई वो मुश्किल है तभी तो उसकी कीमत है। जो क्वेश्चन मैंने यहाँ सोल्व कर दिया उसकी कोई वैल्यू नहीं है। ये बात दिमाग में बैठा लो, जो क्वेश्चन आपने सोल्व किया है कीमत सिर्फ उसकी है, मेरे के लिए कोई कीमत नहीं है। ठीक, जो क्वेश्चन मैं सोल्व करता हूँ उसके लिए आपकी कोई वैल्यू नहीं है। तो जो मुश्किल क्वेश्चन मिले उस पर पूरा दम लगा दो, वही तो बहुत कुछ सिखाएगा। अभी तो बहुत टाइम आपके पास, लॉकडाउन है, सब कुछ बंद पड़ा है, जुट जाओ बस, सीख लो, ठीक है। और सीखने वाली मेंटेलिटी से आगे चलना है, मतलब ये नहीं कि भाई अच्छा एक और खास बात भाई ये भी नहीं कि हम, हम सोच लेते हैं कि भाई हमारा एक मुकाम है, मतलब कि जैसे हमको एक नीट का या जेईई मेंस एग्जाम देना है, उस तरीके से मत चलो। वैसे भी वो क्या है, पोस्टपोन हो जा रहा है, क्या पता कब होगा, ऐसे भी आपके भी पोस्टपोन होगा जो बाद में आएंगे। अगर यही सितंबर में जाकर के या जुलाई में होता है तो आपका तो और लेट होना ही होना है। तो उसको टारगेट मत रखो, टारगेट रखो कि आपको सीखना है, आप सीखना चाह रहे हो, यहाँ पे साइंस को सीखना चाह रहे हो कि क्या इसमें हो रहा है, बस उस सोच के साथ आगे बढ़ोगे तो बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और आगे बढ़ ही जाओगे। तो वी क्या रहा, कांस्टेंट, यानी वोल्टेज क्या होता है, कांस्टेंट होता है जब बैटरी आप कनेक्ट कर देते हो तो। लेकिन कैपेसिटर तो बढ़ना ही है, कैपेसिटेंस बढ़ेगा तो चार्ज भी बढ़ेगा, क्लियर। उसकी कैपेसिटी बढ़ गई कैपेसिटर की डायलेक्ट्रिक डालने से, लेकिन वोल्टेज कांस्टेंट है और Q is equal to C वाले फॉर्मूले से फिर चार्ज इस पे क्या हो जाएगा, इंक्रीज, यानी चार्ज खींच लेगा कैपेसिटर। और अगर आपने बैटरी कनेक्ट करे करे उसमें डायलेक्ट्रिक डाल दिया तो वो चार्ज खींच लेगा। क्वेश्चन बड़े सिंपल और तरीके से भी आए हैं कि करंट कहाँ जाएगा, ऐसे बैटरी कनेक्ट करके दे देंगे क्वेश्चन आपको और ये यहाँ पे ए और बी बोल देंगे, करंट की डायरेक्शन क्या होगी, ए टू बी होगी कि बी टू ए होगी, जिधर चार्ज जाएगा उधर की डायरेक्शन होगी, तो ए टू बी हो जाएगी अगर इलेक्ट्रिक डाला आपने, बैटरी कनेक्टेड रहेगी तो।
क्लियर पॉइंट तो चार्ज वो खींच लेगा ऊपर जब आप उसमें डायलेक्ट्रिक डालोगे और बैटरी कनेक्ट करे किए हुए, उस टाइम पे ऐसा होता, निकालोगे तो उल्टा हो जाएगा वही बात। तो Q equal to C V. अब बात आती है इलेक्ट्रिक फील्ड की। इलेक्ट्रिक फील्ड पे क्या फर्क पड़ेगा? देखो इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ क्या होता है हमारा, इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला था sigma upon epsilon naught, basic formula. तो उससे हमको लग सकता है कि शायद सिग्मा इंक्रीज कर गया है, सिग्मा इंक्रीज कर गया, सिग्मा इंक्रीज कर गया है, बिल्कुल सही बात है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन साथ में एप्सिलॉन नॉट भी तो इंक्रीज कर गया है, उसमें भी इलेक्ट्रिक आ गया ना तो भी क्या हो गया। तो उस फॉर्मूले से भी जाओगे तो इसका फॉर्मूला आएगा कि वो इंडिपेंडेंट है। और एक और बेसिक फॉर्मूला जो मैंने इसका यूज़ किया है इसमें, वो ये था कि electric field multiply by separation यानी डी, उसको वोल्टेज कहा था। तो वोल्टेज भी कांस्टेंट है, सेपरेशन भी कांस्टेंट है, इलेक्ट्रिक फील्ड क्या आनी चाहिए, कांस्टेंट ही आनी चाहिए ना। तो उसके हिसाब से भी क्या बन रहा है, E is equal to V by D, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड क्या आ रही है सेम। अगर आप इसमें ये भी यूज़ करो सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, तो उससे भी सेम आएगा कि सिग्मा यानी चार्ज क्या हो जाएगा, के टाइम्स हो जाएगा, और एप्सिलॉन नॉट भी क्या हो जाएगा, के टाइम्स आएगा, तो वहाँ से कट जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड फिर से क्या आएगी इसकी, सेम आएगी। तो जब आप बैटरी को कनेक्ट रखते हो उस दौरान डायलेक्ट्रिक डालने पर ना तो इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ती है ना वोल्टेज बढ़ता है, चार्ज और कैपेसिटर दोनों बढ़ जाते हैं। और कोई पूछे एनर्जी स्टोर पे क्या फ़र्क पड़ता है, कितनी एनर्जी स्टोर कर लेगा वो, तो अब उसके लिए जो बेटर फॉर्मूला है वो हाफ सी वी स्क्वायर. तो क्यू स्क्वायर वाला क्यों नहीं यूज़ कर रहे हैं हम? अब क्यू स्क्वायर वाला पंगा कर देगा, क्यू भी पहले क्यू में भी चेंज निकालो और सी में भी चेंज निकालो, दोनों में निकालो। यहाँ पे इस फॉर्मूले को यूज़ करने में एक ही में चेंज निकालना, वी तो पता है कांस्टेंट है, तो सिर्फ सी है, सी इंक्रीज कर गया तो इसका मतलब एनर्जी स्टोर भी क्या हो जाएगी, इंक्रीज कर जाएगी। तो कैपेसिटर के अंदर जो एनर्जी स्टोर होती है वो इंक्रीज कर जाती है जब आप उसके अंदर डायलेक्ट्रिक डालते हो। तो अगर बैटरी कनेक्ट रहे तो पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है, बैटरी कनेक्ट रहनी चाहिए, ठीक। तो दूसरा केस हमने लिया है, वो दूसरा केस यह है कि अगर बैटरी को डिस्कनेक्ट कर दें हम, मतलब बैटरी को हटा दिया जाए, अगर बैटरी को हटा देने पर फिर क्या फ़र्क पड़ता है दोनों चीज़ों में, सभी चीज़ों पे। तो कैपेसिटर तो फिर भी क्या होना है, इंक्रीज ही करना है, इलेक्ट्रिक डालोगे तो वो तो के टाइम्स हो ही जाना है, वो तो ज्योमेट्री पे डिपेंड करता है, और ज्योमेट्री उसकी चेंज हो गई है, मतलब ए और डी सेम रखा है लेकिन उसमें जो कॉन्फ़िगरेशन अंदर जो मटीरियल भरा हुआ वो बदल गया है, तो वो तो इंक्रीज करनी ही करनी है, उसमें तो हम कोई बदलाव हो ही नहीं सकता है। लेकिन अगर बैटरी डिस्कनेक्ट हो गई तो फिर ना तो कोई वो बचा जो चार्ज सप्लाई कर सके और ना वो बचा जो चार्ज को ले सके, क्योंकि अगर कैपेसिटर चार्ज देना भी चाहे तो देगा किसको, दूसरी तो वायर है, वो रखेगी नहीं अपने पास। क्लियर पॉइंट। तो जो चार्ज, चार्ज को ले फाइनली ले भी बैटरी सकती है और दे भी बैटरी सकती है, बाकी सब में वो सिर्फ इंडक्शन ही होती है। जैसे यहाँ भी मैंने आपको बताया था, वो जो केस मैंने लिया था उसमें क्या होता है, इस प्लेट पे चार्ज आता है, इस प्लेट पे बैटरी चार्ज देती है और इसका सरप्लस चार्ज वो भी बैटरी ही लेती है। तो चार्ज देती बैटरी है और चार्ज लेती बैटरी है। अगर बैटरी चली गई तो चार्ज लेने वाला भी चला गया और चार्ज देने वाला भी चला गया, तो चार्ज क्या रहता है, कांस्टेंट। जब बैटरी डिस्कनेक्ट हो जाए, कॉन्सेप्ट है, इसे बेसिक बोलते हैं ना, ये है वो बेसिक कि क्या होता है जब बैटरी को हटा दिया जाए तब चार्ज पर, तो चार्ज क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। अगर चार्ज कांस्टेंट है, कैपेसिटर बढ़ गया, तो वोल्टेज को घटना पड़ेगा। तो Q is equal to C into V है, Q तो कांस्टेंट है और कैपेसिटर इंक्रीज ही करेगा तो वोल्टेज क्या हो जाएगा, डिक्रीज, यानी उसका डायरेक्ट जो पोटेंशियल डिफरेंस उस कैपेसिटर के क्रॉस है वो घट जाता है। कब? जब आप उसके क्रॉस एक बैटरी को हटा करके डायलेक्ट्रिक भर देते हो तो वोल्टेज घट जाता है। और ठीक इसी तरीके से उसके क्रॉस होने वाली जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो भी डिक्रीज कर जाती है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी डिक्रीज कर जाती है और साथ ही साथ क्या होता है, इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ वोल्टेज भी डिक्रीज कर जाता है। तो दो, जब उसके क्रॉस हम बैटरी को हटा करके, बैटरी को हटा करके इलेक्ट्रिक डालेंगे तो सिर्फ कैपेसिटर बढ़ता है, चार्ज कांस्टेंट रहता है और इलेक्ट्रिक और इलेक्ट्रिक फील्ड और पोटेंशियल दोनों क्या कर जाते हैं, डिक्रीज कर जाते हैं। क्लियर पॉइंट? तो ये था जब एक पूरा उसके अंदर इलेक्ट्रिक डाला जाए तो। अब दूसरा केस एक और होता है, इलेक्ट्रिक कई बार हम पूरे में इंसर्ट नहीं करते, आधे में इंसर्ट करते हैं। इसकी डेरिवेशन कई बार बोर्ड में पूछ ली जाती है और छोटा मोटा यूज भी कॉम्पिटिशन वगैरह में हो सकता है, ग्राफ वगैरह इस पर पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चन बहुत सारे हो सकते हैं। मैं आपको यहाँ पे आप मजबूरी समझो क्योंकि मैं सिर्फ कॉन्सेप्ट ही बस ले सकता हूँ, मैं पूरे न्यूमेरिकल प्रैक्टिस नहीं करवा सकते यहाँ पे क्योंकि छोटा वीडियो बनानी पड़ती है, ज़्यादा लंबी वीडियो फिर ना तो अपलोड हो पाएगी ना आप उसको देख पाओगे। ठीक, तो अभी इसको करते हैं। और वैसे भी उतनी देर आप कोई वीडियो देख नहीं सकता, फ़ोन को ज़्यादा देर तक देखोगे तो आ, मुझे तो परेशानी हो जाती है, मैं ज़्यादा देर तक फ़ोन देख नहीं पाता हूँ, तभी मैं डाउट भी नहीं ले पाता हूँ। बहुत से बच्चों के रात को तो बंद ही करके सोना पड़ता है। तो अभी आते हैं इसमें, तो ये क्या बना, हमने डायलेक्ट्रिक इसमें इंसर्ट कर दिया लेकिन आधी डिस्टेंस तक इंसर्ट कर दिया। फिर से वही बात, उनकी इच्छा है, जो मर्जी पूछ सकते हैं। ठीक, हम नहीं बोलेंगे कि आकाश में कोहरा घना है, रहे आकाश में जो कोहरा है रहेगा, बाहर जो भी दिक्कतें हैं रहेंगी, लेकिन हम आगे बढ़ना, हमें आगे बढ़ना है और हम आगे बढ़ते रहेंगे जो भी मुश्किलें हों। जवाब देंगे हम इस बात का भी। अगर इसमें आधे में डायलेक्ट्रिक डाला जाए तो क्या होता है, देखो आधे में डायलेक्ट्रिक डाला गया तो फिर हम इसको तोड़ लेते हैं, हम इसे दो कैपेसिटर की तरह देखते हैं, फिर ये दो कैपेसिटर की तरह बन जाता है। मान लो एक कैपेसिटर ऐसा बन जाता है जिसकी थिकनेस थोड़ी कम हो गई, मतलब गैप थोड़ा घट गया हो और टी थिकनेस का रहेगा, कि ये भी टी थिकनेस का था, ऐसा एक कैपेसिटर रह गया हो और उसके बाद क्या हो गया हो, एक खाली कैपेसिटर और रह गया हो, दोनों सीरीज में रह गया हो। देखो क्या होगा, किस बात से फर्क था, चार्ज से ही था ना और पोटेंशियल से था, तो इसका इस यहाँ का पोटेंशियल कुछ हुआ, यहाँ घट के कुछ पोटेंशियल रह गया, उसके बाद आगे का खेल अलग है, इसके बीच की इलेक्ट्रिक फील्ड अलग है, इसके बीच की इलेक्ट्रिक फील्ड अलग है। तो वही काम जो सीरीज में होता है वही काम तो यहीं हो रहा है, सारा काम सेम ही तो है। तो फिर क्यों हम इसको माने। अच्छा एक और आप तरीके से मान सकते हो इसको, आप मान लो कि यहाँ पे कोई हमने जब इसको इंसर्ट किया होगा, इसके साथ में कोई हमने एक प्लेट और लगा दी होगी, मेटेलिक प्लेट और इंसर्ट कर दी होगी। जब मेटेलिक प्लेट के साथ में लगाई होगी तो मेटेलिक प्लेट तो फिर क्या कर देगी, पोटेंशियल को अलग कर देगी। मैंने आपको बताया था कि उसको आप दो बार बना सकते हो मेटेलिक प्लेट को। जैसे मैंने इसको रीड्रॉ किया यहाँ पे, उसको दो बार बना दिया और उसको एक तार से जोड़ दिया। ऐसा करने से थोड़ा सिंप्लीफाइड नजर आ जाएगा। यानी अब ये दो कैपेसिटर का सीरीज कॉम्बिनेशन है। इसमें पहला कैपेसिटर कितना है, K times epsilon A by T, T रह गया है, और दूसरा कितना है, epsilon A by D minus T. इन दोनों का सीरीज कॉम्बिनेशन, यानी कि पलट के इनको जोड़ दो। देखो मैंने इसको आगे सोल्व नहीं किया, आगे सोल्व करने का फायदा भी नहीं है, आप भी मत करना, क्योंकि एंड रिजल्ट का कभी भी रट्टा मत लगाना।
रट्टा लगाने जाओगे तो इसमें इतनी चीज़ें हैं, फिर रट्टा लगाते रह जाओगे, कभी सोल्व नहीं कर पाओगे, आंसर क्वेश्चन कभी नहीं निकलेंगे, कि, किस किस को याद रखोगे। तो ये हमारा पहला केस था, इसको पलट के जोड़ दो जहाँ कहीं भी इस्तेमाल करना पड़े, बस इससे आगे आप इस कॉन्सेप्ट याद रखना कि ऐसे जोड़ते हैं, ठीक। जैसे तीन डाल दें, मान इसमें कह दें कि उन्हें दो अलग अलग तरह के डायलेक्ट्रिक इंसर्ट कर दिए, एक हमने के वन इलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट का और एक के टू इलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट का, दो अलग अलग इंसर्ट कर दिए, तो कोई बात नहीं, अगर वो दो डालेंगे तो हम क्या मान लेंगे, उनको तीन मान लेंगे। अच्छा एक और केस भी हो सकता है, मतलब एक ये बन गया, एक ये बन गया और एक बचा हुआ खाली बन गया, तो तीन की सीरीज बन जाएगी, ये के वन बन गया, ये के टू बन गया और एक के थ्री बन गया, सभी सॉल्व हो सकते हैं। पूरा दम लगाना है, बिल्कुल सॉल्व करना है, डरना नहीं है न्यूमेरिकल से बिल्कुल भी। तो पहला केस। अच्छा इसमें एक और ख़ास बात एक और ये होती है कि मान लो वो डायलेक्ट्रिक, अभी तो मैंने इसमें माना ये एक किनारे पर रखा है और फिर मैंने कहा कि बाकी खाली है, ऐसा केस भी हो सकता है कि बीच में जगह हो, इधर भी हो इधर भी हो, टी थिकनेस का हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो डायलेक्ट्रिक का जो स्लैब बीच में इंसर्ट कर रहे हैं उसको बिल्कुल बीचों बीच रखें, उधर रखें इधर रखें, तीन चार टुकड़ों में लगाएं, उन चीज़ों से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, आप सारे को इकट्ठा एक कोने में मान सकते हो। पॉइंट समझ में आ रहा है? कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप उसे किस जगह पे रख रहे हो, उसके वैसे वो बीच में आया हुआ है तो बीच में आओ, जहाँ मर्जी रख दो उसको, तो आप सारे को एक साथ चिपका करके एक मान सकते हो, बचे को एक मान सकते हो। अगर डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट जहाँ मर्जी रख दें वो उसको उसके हिसाब से सोल्व करना है। क्लियर? ये तो हो गया हमारा सीरीज कॉम्बिनेशन में जब डायलेक्ट्रिक इंसर्ट करते हैं सोल्व कैसे होता है, ठीक। तो ये था डायलेक्ट्रिक डालने पर क्या फ़र्क पड़ता है कैपेसिटर में। जो पहले वाला केस था उसके जो मैंने केस बताया एनर्जी वाले, वो इंपॉर्टेंट। अच्छा इसमें एनर्जी वाला रह गया, इसमें एनर्जी कितना होता है, इसके लिए बेटर है Q square by two C लगाओ। देखो हमको पता है क्यू कॉन्स्टेंट है इस बार, तो Q square by two C, capacitor बढ़ गया, एनर्जी स्टोर क्या हो जाएगी, डिक्रीज कर जाएगी। तो इसमें एनर्जी स्टोर क्या हो जाती है, डिक्रीज कर जाती है कैपेसिटर के अंदर जब हम एनर्जी लगाते हैं। Clear point? जिंदगी ये कब तक हमें भटकाएगी, एक ना एक दिन तो कोशिश हमारी जरूर रंग लाएगी। आइए शुरू करते हैं कुछ और न्यूमेरिकल्स जो मुझे डाउट के रूप में आए थे। एक ना एक दिन तो न्यूमेरिकल निकले ही निकलेंगे, कभी तो कब तक अटकेंगे, आइए देखते हैं कब तक ये हमारे सामने टिक पाते हैं। करते हैं इनको। आप कॉन्सेप्ट को समझना, बहुत सारे क्वेश्चन आपको और मिलेंगे इतने तरह के, और उन पर पूरा दम लगा दो, जरूर निकलेगा। वैसा हो नहीं सकता क्वेश्चन अटक जाए। कब तक अटकेगा देखते हैं, कब तक अटकता है, दम लगाओ पूरा, सोल्व तो उसको होना ही पड़ेगा एक दिन तो, क्योंकि जो क्वेश्चन बना है उसका सोल्यूशन भी बना है, बस वो हमारी समझ में फ़िलहाल नहीं आ रहा है या हमारे दिमाग में फ़िलहाल नहीं आ रहा है, कभी तो आ ही जाएगा। तो कर रहे हैं इसको देखना। एक क्वेश्चन आया, सर्किट डायग्राम आया, इसमें ये सिक्स सी, सिक्स सी के दो कैपेसिटर थे, एक कैपेसिटर यहाँ थ्री सी का लगा हुआ है, एक ये सी लगा हुआ है, एक कैपेसिटर एक नीचे सी लगा हुआ है कैपेसिटर, एक ये सी, अच्छा सॉरी ये नहीं था कैपेसिटर, ये मैंने बाद में ड्रॉ किया है, इसको अभी भूल जाओ। डॉटेड जो मैंने बनाया है ये मैंने बनाया है ताकि थोड़ा सा आपको सोल्यूशन पहले से बना सकूँ मैं। अच्छा ये टू सी बना और ये क्या बना, टू सी बना, और ये टेन वोल्ट की बैटरी थी, ट्वेंटी ओम की रेजिस्टर थी, और हमसे सवाल ये था कि ए और बी के अक्रॉस कितना पोटेंशियल डिफरेंस है। क्वेश्चन था कि ए और बी के अक्रॉस कितना पोटेंशियल डिफरेंस बन रहा है।
क्लियर? तो अभी चेक करते हैं, देखना ये कैसे सोल्व होगा। तो अब अब अगर मैं चलूँ इसमें क्वेश्चन में तो ये क्या है, रिड्यूस करना जो आपको सबसे पहले दिखाई दे उसको पकड़ लो, उसको सोल्व कर दो। जैसे ये टू सी और टू सी सबसे पहले दिखाई दे रहा है, अगर टू सी और टू सी सबसे पहले नजर आ रहा है, अच्छा एक बार तो ये रजिस्टर भी इसमें लगा हुआ है, तो ये क्या कर रहे हैं यहाँ पे, फिलहाल के लिए भूल जाओ, कुछ नहीं कर रहे, क्योंकि हमसे स्टेडी स्टेट में बात पूछ रही है। जब दो तरह की स्टेट होती है, एक होता है जब वो चार्जिंग हो रही होती है कैपेसिटर की, कुछ मोमेंटली कुछ फ्यू सेकंड के लिए, फ्यू मिली सेकंड के लिए ऐसा होता है कि कैपेसिटर चार्ज हो रहा होता है, वो एकदम चार्ज हो जाता है वैसे तो, पर उसके लिए माने तो उसको कुछ दो तीन चार माइक्रो सेकंड लगती होंगी चार्ज होने में, तो उस दौरान तो वैल्यू अलग होती है और स्टेडी स्टेट की कहानी अलग होती है। स्टेडी स्टेट में रजिस्टर का कोई काम नहीं होता, उसको वहाँ से हटा दो, वो सर्किट ही ब्रेक हो गया वहाँ से, इसलिए उसको आप छोड़ सकते हो। तो अभी इसका स्टेडी स्टेट की हमसे पूछा जा रहा है क्वेश्चन, तो इस ट्वेंटी ओम को यहाँ से भूल जाओ, ये कुछ नहीं कर रहा है अभी। जो सबसे पहले नजर आए उसको तोड़ते चले जाओ। सबसे पहले दिख रहा है कि ये टू सी और ये टू सी तो सीरीज में है, ठीक, यहाँ से two C two C series में नजर आ रहा है, यहाँ से भी सिक्स सी और सिक्स सी सीरीज में नजर आ रहा है, तो टू सी टू सी का सीरीज क्या बनेगा, सी, वो मैंने यहाँ लिख दिया। ऐसे ही सिक्स सी सिक्स सी का सीरीज क्या बनेगा, उल्टा होकर जुड़ेंगे थ्री सी बनेगा, तो यहाँ पर बनेगा थ्री सी का कैपेसिटर, मतलब ये इक्वलेंट है इन दोनों को सोल्व करने के बाद, क्योंकि तो दो तीन बार लिखना पड़ेगा आप अपनी नोटबुक पे अलग से ही बनाना उसको, मैं ज़्यादा बनाता तो पूरे बोर्ड पे फिर एक ही क्वेश्चन सोल्व हो पाता, वो भी शायद पूरा ना होता, तो फिर वो बार बार चेंज करना पड़ता, टाइम और ज़्यादा एक्सटेंड हो जाएगी वीडियो, तो इसलिए मैंने पहले से थोड़ा बना रखा है। तो ये सिक्स सी सिक्स सी का कितना बना, थ्री सी, और ये टू सी टू सी कितना बना, सी। और अब इस सी और ये देखो ये तार यहाँ जुड़ी हुई है, लेकिन जब तक आप किसी डिवाइस को जंप नहीं करते हो, ये टेंथ में आपको मैंने सिखाया था, अगर आप किसी डिवाइस को जंप नहीं करते हो, डिवाइस को जंप नहीं करते हो अगर आप, तो आप वायर को वहाँ से हटा सकते हो। देखो कनेक्शन ही तो है, तार को आप यहाँ जोड़ो या यहाँ जोड़ो क्या फ़र्क पड़ता है, ऐसी ये वायर यहाँ जुड़ी हुई है, यहाँ जोड़ो यहाँ जोड़ो क्या फ़र्क पड़ता है, बात तो वही है, मतलब चेंज नहीं होना चाहिए, उसका वोल्टेज सेम मिलनी चाहिए। तो वोल्टेज एक सेम अगर जब तक रहेगी आप सर्किट में चेंजेस कर सकते हो। तो इसका मतलब ये सिक्स, ये सी और ये सी पैरेलल हो गए, इन दोनों का पैरेलल कितना बनेगा, टू सी बनेगा। तो ये दोनों, इन दोनों का पैरेलल सोल्व करेंगे तो क्या बन जाएगा, टू सी बन जाएगा। और टू सी मैंने यहाँ बना दिया, जहाँ इनकी तार जुड़ रही है वहीं पे इसकी वायर भी जुड़ रही है, तो सी बच गया यहाँ पर। बैटरी की एक वायर यहाँ जुड़ गई, एक वायर उसकी भी कहाँ जुड़ गई, सेम जगह पे जुड़ गई। अब ये बी पॉइंट यहाँ रह गया। अब इन दोनों को सोल्व किया, सिक्स सी सिक्स सी का सीरीज थ्री सी बन गया, थ्री सी और थ्री सी का पैरेलल वापस क्या बन गया, सिक्स सी। तो इन दोनों को सोल्व किया तो रिजल्ट यहाँ तक बन गया। देखो इसमें भी क्या है, वायर्स वहीं जाके जुड़ी हैं, तो इस कैपेसिटर की जो यहाँ पे जुड़ा हुआ है इसकी एक वायर डिफरेंट पॉइंट से होते हुए बैटरी के इधर जुड़ रही है। देखो यहाँ भी वहीं जुड़ रही है, इधर वाली वायर कहाँ जुड़ रही है, फिर से बैटरी तो वो भी जुड़ रही है। अगर वायर का कनेक्शन चेंज नहीं होते हैं तो आप उस सर्किट को जैसे मर्जी रीड्रॉ कर सकते हो, जहाँ से हमको वो सही सही दिखा दिखाई देता हो, बस वो सिंपल सा कॉन्सेप्ट इसमें यूज़ होता है। तो ये पॉइंट आपको समझ में आया कि भाई इसको हम यहाँ से यहाँ तक चेंज कर सकते हैं और ये हमारे पास फाइनल रिजल्ट एक रिड्यूस हो गया है। अब ये सिक्स सी और सिक्स सी क्या है सीरीज में, और नीचे क्या है सी पैरेलल में और नीचे ओवरऑल टेन वोल्ट है। एक तो तरीका इससे आगे रिड्यूस करने का वो है जो हमने कल आपको सिखाया था, तो उससे भी आप कर सकते हो। एक और तरीका मैं आपको आज सिखा रहा हूँ, थोड़ा डायरेक्ट है, जल्दी रिजल्ट देगा, क्योंकि कॉम्पिटिशन में जितना जल्दी आंसर आएगा उतना बढ़िया है। तो ये दोनों का सीरीज और इस सी, ये दोनों पैरेलल में हो गए आपस में। ये देखो ये दोनों का नेट और ये पैरेलल में हो गया ना, किसके पैरेलल में हो गया, बैटरी के। तो तीनों का वोल्टेज क्या बनना चाहिए, सेम। तो टेन वोल्ट इसका है, टेन वोल्ट इसका होगा, टेन वोल्ट इन दोनों का इकट्ठा होगा। सो, हमसे पूछा गया कि ए और बी का पोटेंशियल डिफरेंस कितना है, यानी इनडायरेक्टली क्वेश्चन ये था कि सिक्स सी के क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना है। पॉइंट क्लियर, सिक्स सी के क्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस कितना है वो निकालना है। यानी दोनों का टोटल पता है दस वोल्ट है, अकेले सिक्स सी के क्रॉस कितना ड्रॉप हो रहा है वो सवाल है। तो उसके लिए हम एक तो तरीका जो कल था वो कर सकते हैं, दूसरा तरीका भी देखना क्या है। अगर पोटेंशियल डिस्ट्रीब्यूट होता है तो पहले डिस्ट्रीब्यूशन ही चेक कर लो कैसे होती है। टेंथ में थोड़ा सिखाया मैंने आपको ये, पहले डिस्ट्रीब्यूशन ही चेक कर लो कैसे होती है। तो Q is equal to C into V होती है, तो Q is equal to क्या होता है, कॉन्स्टेंट। अगर सीरीज में ऐसा कॉन्स्टेंट ही होता है वो, अगर Q is equal to constant हो जाएगा तो वोल्टेज का कैपेसिटर से इनवर्स रिलेशन आ गया, इनवर्स रिलेशन हो गया। जब इनवर्स रिलेशन होता है तो फिर डिस्ट्रीब्यूशन इस तरीके से होती है कि वो दूसरे पे पहले डिपेंड करती है, मतलब उल्टा डिपेंड करती है। यानी कि अगर मुझे V1 निकालना हो, इसका पोटेंशियल डिफरेंस निकालना हो, तो इसकी कैपेसिटर ऊपर आएगी, डिवाइड बाय दोनों का सम नीचे, मल्टीप्लाई बाय वो टोटल जो डिस्ट्रीब्यूट होना हो। तो two upon two plus six into ten क्या बन गया हमारे पास, नेट पोटेंशियल डिफरेंस, जो कितना आ रहा है two point five volt. Clear point. Potential distribution कैसे देखा हमने इसका, इसकी वैल्यू जिसका इन्वर्स को ऊपर लिखा और दोनों का सम कहाँ लिखा नीचे। बाई चांस अगर डायरेक्ट रिलेशन रहा होता, जैसे चार्ज के केस में होता, जो पैरेलल कॉम्बिनेशन होता है वहाँ पे चार्ज के केस में ऐसे रिजल्ट होता है, चार्ज डिस्ट्रीब्यूट होता है, तो उस केस में हम क्या करते हैं, अगर डायरेक्ट रिलेशन हो, ये यूनिटरी मेथड है एक तरीके से, तो हम जिसका निकालना हो उसी की वैल्यू ऊपर रखते, डिवाइड बाय दोनों का सम नीचे रखते। अगर इन्वर्स रिलेशन है तो दूसरे की वैल्यू ऊपर रखनी है, डिवाइड बाय दोनों का सम नीचे रखना है, मल्टीप्लाई बाय वो चीज़ जो टोटल डिवाइड होनी है दोनों के बीच में। उसे सोल्व किया तो कितना आ गया है, 2.5 वोल्ट आ गया। अगर आपको ये पॉइंट समझ में आए तो बहुत अच्छा है, नहीं समझ में आया तो कोई बात नहीं, जो तरीका आप जानते हो फिलहाल वही तरीका लगाओ, ये फिर सिखा दूंगा बाद में, क्योंकि कई बार यूज़ करूँगा तो आप सीख जाओगे। क्लियर पॉइंट। ये था पहला क्वेश्चन जो हमने लिया था। एक और क्वेश्चन है, ये सेकंड क्वेश्चन है ना, इसमें अच्छा अरेंजमेंट देखो कैसे हुई है। एक प्लेट उसके बाद अगली प्लेट, ऐसे प्लेट की अरेंजमेंट हो रखी है। जैसे कल भी हमने क्वेश्चन लिया था, उसमें प्लेट्स ऊपर नीचे अरेंज थी, एक ही बात है, यहाँ भी गैप बन रहा है बीच में, वहाँ भी गैप बन रहा था बीच में, सेम चीज़ है, बस देखने का तरीका अलग है। उन प्लेट्स को यूं देख लो या यूं देख लो, बात थोड़ी मतलब थोड़ी बदल जाएगा। कैपेसिटर को आप ऐसे रख लो ऐसे रख लो, उसका मतलब थोड़ी चेंज रहेगा, वो तो सेम रहना है। तो कैपेसिटर के लिए क्या बना हमारे पास, ये चीज़ सेम बन गई। अब आपको कल बताया था कि जो हमारा कॉमन आ रहा हो, देखो पहली बात तो कैपेसिटर कौन सा है, जो बीच की स्पेसिंग है। कैपेसिटर कौन सा है, जो बीच की स्पेसिंग है। जो हमारी बीच की कॉमन प्लेट है उसको दो बार बना दो, कल भी बनाया था। अच्छा, इस क्वेश्चन में क्या है, एक और खास बात है कि जो प्लेट्स का एरिया है, बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन है, मतलब एडवांस लेवल क्वेश्चन है। अगर जो प्लेट्स का डिफरेंट प्लेट्स का जो एरिया है वो घटता जा रहा है, पहले वाले का ए है, दूसरे वाले का ए बाई टू, फिर ए बाई फोर, फिर ए बाई एट, फिर ए बाई सिक्सटीन, यानी प्लेट एरिया धीरे धीरे क्या हो रहा है, डिक्रीज होता जा रहा है। और स्पेसिंग गैप सबका सेम है, वो गैप सबका कितना है, D small D small D सबका गैप था, मतलब गैप सभी का इक्वल है, स्मॉल डी स्मॉल डी। तो एक तरीके से चार कैपेसिटर दिख रहे हैं क्योंकि चार ही स्पेस है बीच में।
चार स्पेस है तो कितना हो गया, चार कैपेसिटर हो गए, सबका गैप कितना हो गया, डी हो गया। तो अब पता करते हैं कि भाई इस कैपेसिटर लगे कैसे हुए हैं, अरेंजमेंट कैसे है, सीरीज पैरेलल जैसे होगी उस तरीके से जोड़ देंगे। एक और कहानी भी, भी एरिया घटने से क्या फ़र्क पड़ रहा है उसको भी देखेंगे। तो जो हमारी कॉमन प्लेट आई है उसको दो बार बना लिया मैंने, कंडक्टर ही तो है, तार ही तो है, थोड़ी और जोड़ लेते हैं, क्या फ़र्क पड़ता है उससे, पोटेंशियल तो सेम रहेगा। जब तक कहानी पोटेंशियल की ना बदलती हो, आप जो मर्जी चेंजेस कर दो, कोई चेंज, कोई उससे आंसर में फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ये एक प्लेट यूज़ करो या दो प्लेट यूज़ करो, थोड़ा हटा करके, मतलब वही है। इसलिए मैंने थोड़ा हटा के यूज़ किया और बीच में तार से जोड़ दिया। तो जो इस प्लेट का पोटेंशियल वो इस पूरी प्लेट का पोटेंशियल, दोनों का पोटेंशियल सेम। तो ऐसा करने से सर्किट के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं आता, बस हमें थोड़ा साफ साफ दिख जाता है कि भाई ये एक अलग कैपेसिटर है और ये एक अलग कैपेसिटर है। फिर इस कॉमन प्लेट को भी दो बार बनाया, इस कॉमन प्लेट को भी दो बार बनाया और उसको लास्ट में एक बार बनाया, ये बन गया ए बी। निकालना क्या है, ए बी का क्रॉस टोटल पोटेंशियल डिफरेंस कितना है। अच्छा देखो, अब अगर बात की जाए तो जो पोटेंशियल इसका है, मान लेते हैं we one, इसका पोटेंशियल कितना होगा, we to, इसका पोटेंशियल कितना, we three, ऐसे वो पोटेंशियल चेंज होता चला जाएगा। तो एक और सीरीज की डेफिनेशन ये होती है कि एक प्लेट का एक प्लेट का पोटेंशियल सेम होना, बाकी दोनों का डिफरेंट होना। तो उस वो केस भी हम कहीं हद तक चला लेते हैं, अगर बीच में कोई जंक्शन ना आता हो तो भी इसको सीरीज बोल देते हैं। एक प्लेट कॉमन पोटेंशियल होना, बाकी दूसरी प्लेट डिफरेंट पोटेंशियल पे होना, ये ऐसा होता है। और अर्थिंग जरूरी नहीं हर बार हमें करनी पड़े, ठीक, अर्थिंग का कोई हर बार यूज़ नहीं होता। बस आउटर वाली देखो इस केस में कहाँ जुड़ जाएगी, बैटरी पे, क्योंकि इसका सरप्लस चार्ज ही तो बस भेजना है, उसे अर्थ ले जाए या बैटरी ले जाए, कोई तो लेके जाए, तो वो वही ज़मीन पर लेके जाएगी। और इसके पोटेंशियल का असर या इस प्लेट के पोटेंशियल का असर इस पे तो रहता ही है, तभी तो फील्ड अलग होती है। मान लो हमारे पास ये कैपेसिटर हैं दो, ये बैटरी आई यहाँ से, ठीक है, ये बैटरी आई, इसकी कैपेसिटेंस अलग है, इसकी कैपेसिटेंस अलग है। जब कैपेसिटेंस अलग है तो पोटेंशियल अलग अलग आएगा ना दोनों का, इसका पोटेंशियल अलग आएगा, इसका पोटेंशियल अलग आएगा, पोटेंशियल डिफरेंस अलग आएगा। अगर पोटेंशियल डिफरेंस अलग आएगा तो उनके बीच इलेक्ट्रिक फील्ड भी तो अलग ही आएगी। वो अलग, अलग इलेक्ट्रिक फील्ड किस वजह से आई है, वो इसका इन्फ्लुएंस है कि इसकी इलेक्ट्रिक फील्ड अलग आई है, क्योंकि इन दोनों का पोटेंशियल तो क्या आया है सेम, ये दोनों तो एक ही तार से कनेक्टेड है, कंडक्टिंग भी है, इनका पोटेंशियल तो क्या बनना चाहिए, सेम बनना चाहिए। तो इसका इनडायरेक्ट इफेक्ट ही है वो जो यहाँ पहुँचा है। तो एक प्लेट का इफेक्ट दूसरे में जाता है और हमेशा ही जाता है, उसमें कोई ऐसी नई बात नहीं कि अभी पहली बार जा रहा है। तो अर्थिंग कोई ज़रूरी भी नहीं है कि इफेक्ट को हटाने के लिए, बस लास्ट वाली का इफेक्ट बाहर ना जाता हो, वो सेफ डिज़ाइन के लिए है कि लास्ट वाली का इफेक्ट बाहर ना जाता हो। या इस केस में अगर हम बैटरी जोड़ देंगे तो बैटरी में चला जाएगा, बस बाहर चार्ज नहीं होना चाहिए, बस सिंपल कहानी वो थी। तो अगर आप इसे बैटरी जोड़ते तो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है ना कैसे होगा, उसी पर सारा खेल टिका हुआ है इसका। अगर आपने इसको बैटरी से कनेक्ट किया होता तो इस पर चार्ज आया होता प्लस क्यू, प्लस क्यू चार्ज इस पे आता और वो प्लस क्यू चार्ज अंदर चला जाता क्योंकि ये उसको बांध लेगा, इसमें चार्ज इंड्यूस होगा, उस इंडक्शन से इसमें चार्ज बन जाएगा। देखो जब ये चार्ज इंड्यूस करेगा तो ये माइनस क्यू चार्ज इंड्यूस करेगा और वो माइनस क्यू चार्ज यहीं पर आएगा क्योंकि प्लेट के आगे तो जा नहीं सकता वो। प्लेट के इधर तो चार्ज नहीं आएगा नेगेटिव, क्यों नहीं आएगा नेगेटिव उधर? क्योंकि ये इंड्यूस कर रहा है और इंड्यूस्ड किया हुआ चार्ज जितना करीब हो सकता है उतना करीब जाता है दूसरे चार्ज के। तो इस पॉजिटिव चार्ज के ये इधर आ गया, क्लियर, नेगेटिव चार्ज इधर आ गया। अगर इसका नेगेटिव इधर आया, अब देखो कहानी क्या हुई, इस नेगेटिव ने चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन इस प्लेट की बदल दी। अब इसका चार्ज पूरी प्लेट पे डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, ठीक इसके सामने वाले रीजन पे है बस, क्योंकि इसने भी तो इंड्यूस ही कर रखा है उसको, दोनों एक दूसरे को पकड़ के बैठे हुए हैं, तो चार्ज फैलेगा कैसे? नहीं फैलेगा ना। पॉइंट समझे? ये जो आधी प्लेट बच गई वो यूजलेस है, उस पर चार्ज ही नहीं है, चार्ज इंडक्शन की वजह से ठीक आमने सामने है बस, तो इसका ये वाला इफेक्ट खत्म ही हो गया। या इफेक्टिवली कहो तो इसका सिर्फ इतना एरिया काम कर रहा है, यानी कि ये ए बाई टू की ही बस काम कर रही है, बची हुई काम ही नहीं कर रही है। तो इसका एरिया कितना बन गया, epsilon naught A by two बच गया, अपॉन क्या हो गया डी। पॉइंट समझे, चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन से आधी प्लेट ही काम की बची, आधी प्लेट काम की बची ही नहीं, इसलिए आधी यूज हुई। तो अगर इसी कैपेसिटेंस को मैं मानूँ तो कितना बन जाएगा वो, इसको मैं सी बाई टू मान लेता हूँ, इसकी कैपेसिटेंस कितनी हो गई, सी बाई टू। अब इसके आगे एंड टू एंड कनेक्शन इसके साथ है, चार्ज की वैल्यू बराबर है, चार्ज इस पे भी उतना ही क्या गया पॉजिटिव, जितना इस पे नेगेटिव आया उतना ही पॉजिटिव इस पे इंड्यूस हो गया, इस इधर वाली प्लेट पे पहुंच गया वो। वो जो इधर वाली प्लेट पे, इसका मतलब यहाँ से रिपल्सन के कारण यहाँ पहुंचा है पॉजिटिव प्लेट पे, इस चार्ज पे पॉजिटिव, इस चार्ज पे पॉजिटिव, इस प्लेट पे पॉजिटिव चार्ज पहुंचा है, यहाँ से इंड्यूस होकर के इस प्लेट पे पॉजिटिव चार्ज पहुंचा है, उस पॉजिटिव ने इस प्लेट पे नेगेटिव बांध लिया, फिर नेगेटिव इसका कहाँ बंधेगा, यहाँ बंधेगा। अगर इसका नेगेटिव यहाँ बंधेगा तो पहले वाले का भी पॉजिटिव ठीक उसके सामने बंधेगा ना, सामने बंधे। देखो अब ये प्लेट पूरी इस्तेमाल हो रही है, लेकिन अगली प्लेट पूरी यूज़ नहीं हो रही है, वो फालतू बच गई, सिर्फ उतनी यूज़ हो रही है। तो अगर आप इसे एक कैपेसिटर की तरह यूज़ करो, इसका एरिया कितना हो गया, इसका भी हाफ हो गया है, यानी कैपेसिटेंस क्या हो गई है, उससे भी हाफ हो गई है, तो इसकी कैपेसिटेंस कितनी है, सी बाय फोर। पॉइंट समझ में आया? चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन से, चार्ज इंडक्शन से उस प्लेट का एरिया काम ही नहीं कर रहा, आधा काम कर रहा है, ये पूरा काम कर रहा है, इस पे आधी पे है, ये पूरा काम कर रहा है, इस पे फिर से क्या आएगा वो, ठीक इसके सामने आधी प्लेट पे आएगा, आधी प्लेट फिर से क्या बच जाएगी, यूजलेस बच जाएगी, तो वो कितना हो गया इसका, सी बाई एट हाफ हो गया। अब इसका फिर से क्या होगा, आधी प्लेट पे चार्ज आएगा, आधी प्लेट कैसी बच जाएगी, अनचार्ज बच जाएगी, तो इसका इफेक्टिव क्या रह जाएगा, ये चीज़। तो कितना बना सी बाई सिक्सटीन। पॉइंट मेरे ख्याल समझ में आ गया होगा आपको। चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन इस तरीके से हुई है कि आधी प्लेट यूज़ नहीं हो रही है, आधी प्लेट ही यूज़ हो रही है, एक साइड पे पूरी पे आ रहा है, एक साइड पे नहीं आ रहा है, तो ये चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन बचती है। इससे जो कैपेसिटेंस है वो ये आ रही है। अब ये साफ दिख रहा है कि किसमें है, सीरीज में है। सीरीज में तो पलट के जोड़ दो, पलट के जोड़ोगे तो ये हमारा आंसर आ जाएगा one by C equivalent is equal to thirty by थर्टी ये ऊपर चला जाएगा सी, और सी इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, सी बाय थर्टी यानी epsilon naught A by thirty D. ये बनता है हमारा इसका इक्विवेलेंट कैपेसिटर। समझे? तो फिर से जैसे शुरुआत में कहा था अभी मुश्किल कुछ नहीं है, बस आपको हिम्मत नहीं हारनी है, बार बार ट्राई करते रहना, कभी ना कभी तो सीखोगे। जो और जिस दिन सीख गए, यही तो रेस है, आगे निकलना है, ठीक, दुनिया से आगे निकलना है तो कुछ तो एक्स्ट्रा करना पड़ेगा। अगर आप भी वही करोगे जो दुनिया कर सकती है, फिर आपको कहाँ से कोई सीट मिलेगी, कहाँ से कोई रैंक आएगा, फिर कुछ नहीं हो सकता। क्लियर?